Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं फिर से आ गई हूँ एकदम से नए टिप्स एंड ट्रिक्स लेके जो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, लाइफ टाइम काम आएंगे। वीडियो बहुत यूजफुल है, पूरा देखना। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, कमेंट में ज़रूर बताना कि आप मेरा वीडियो दुनिया के किस गांव शहर से देख रहे हैं। ठीक है, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। मेरी फर्स्ट टिप है, बहुत ही ज़्यादा काम की ये टिप है और हंड्रेड परसेंट ये काम करती है। अक्सर हम लोग खाना बनाते हैं किचन में तो रोटी भी बनाते हैं, सब्जी भी बनाते हैं, या कई बार है ना हमारा तवे से हाथ छुल जाता है, कढ़ाई से छुल जाता है, या कई बार चाय वगैरह भी गलती से गिर जाती है, तो मतलब इमरजेंसी में जल जाते हैं हमारी स्किन पर, कहीं भी हाथ पैर कहीं भी, तो बहुत तेज़ भयानक वाली जलन होती है और जलन इतनी ज़्यादा होती है कि बर्दाश्त से बाहर होती है और वहाँ फफोला भी पड़ जाता है। तो आपको छोटा सा काम करना, जब जब आपके साथ ऐसी कोई घटना हो तो आपको लगाना थोड़ा सा सरसों का तेल। ये मेरी आजमाई हुई ट्रिक है, हंड्रेड परसेंट वर्क करती है। सरसों का तेल लगाना, उस पर डालना थोड़ा सा नमक ऊपर से। जैसे ही आप लगाओगे ना सरसों का तेल, ऊपर से नमक डालोगे, पता भी नहीं चलेगा कि जलन एकदम से एक सेकंड में बिल्कुल जलन ख़त्म, जलन बिल्कुल होगी भी नहीं और ना ही वहाँ कोई फफोला पड़ेगा, कोई दाग दाग पड़ेगा। ये मेरी हंड्रेड परसेंट आजमाई हुई है। मैं भी जल गई थी, चाय बिखर गई थी मेरे हाथ और पैर पर, मैंने यही लगाया तो सच में ना कोई दाग धब्बा हुआ, ना फफोला हुआ और जलन साथ के साथ शांत हो गई। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करना। नेक्स्ट ट्रिक है मेरी नींबू को लेकर। नींबू हम लाते हैं, बहुत ही ज़्यादा महंगा आ रहा है, लाते हैं तो कई बार है ना बहुत जल्दी सूख जाता है, ऐसे कई बार नहीं अक्सर सूख ही जाता है अगर हम इसे ऐसे ही रख देते हैं फ्रिज में तो। तो आगे से छोटा सा काम करना तो आपका नींबू है ना महीनों तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आपको लेना है कोई भी, मैं दो नींबू रख रही हूँ तो आप ज़्यादा हो तो उसके हिसाब से पानी बढ़ा लें, किसी भी कांच के बर्तन में रखें इसको, पानी डाल दें, उसमें नींबू डाल दें, ऊपर से या तो फॉइल पेपर से कवर कर लें, वो तो ऐसे ही फिक्स हो जाता है, नहीं तो आप इस तरह टिश्यू पेपर लगा के ऊपर से रबर बैंड से टक कर दें। आपका नींबू है ना इसे ऐसे ही फ्रिज में रख दें, महीनों तक ख़राब नहीं होगा अगर इस तरीके से रखोगे तो, वरना बहुत जल्दी सूख जाता है, उसका जूस भी है ना बिल्कुल सूख जाता है। आई होप आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। अच्छी लग रही हो मेरी ट्रिक तो कमेंट में ज़रूर बताना कि आप मेरा वीडियो दुनिया के किस गांव शहर से देख रहे हो। आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ के मुझे बहुत खुशी होती है। नेक्स्ट आइडिया है मेरा, आटे में बर्फ़ डाली है कभी नहीं तो आज मैं बताती हूँ क्यों डालनी पड़ रही है आटे में बर्फ़। आपने देखा होगा अक्सर गर्मी में तो खास कर है ना हम सुबह ही आटा लगा देते हैं, जब हम हमारे लोग बच्चे लोग हैं, हस्बैंड लोग हैं, सुबह सुबह आटा लगा देते हैं, स्कूल जाते हैं तो है ना आटा है ना दोपहर तक है ना वो बिल्कुल पपड़ी हो, हो जाती है, उस पर टाइट हो जाता है, सख्त बासी सा हो जाता है, जिसकी रोटी है ना बनाते तो ना तो वो नरम बनती है, ना ही मुलायम बनती है, ना ही वो फूली फूली बनती है, बहुत ही गंदा सा आटा हो जाता है। तो मैंने तो ये बर्फ़ डाली है, लेकिन आप ना चिल्ड पानी, अब उस गिलास में पानी लें, उसमें बर्फ़ डाल लें, बिल्कुल चिल्ड पानी से आटा लगाएंगे ना तो चाहे सुबह का लगा के रख देंगे, दोपहर तक शाम तक बिल्कुल आटा बहुत ही बढ़िया रहेगा, उसकी रोटी भी खूब ताज़ी मुलायम बनेगी। और इससे आटा बच जाए इसे रखेंगे ना उठा के तो ये भी बहुत ही बढ़िया रहेगा शाम तक। नेक्स्ट आइडिया है मेरा, इस तरीके से बर्फ़ के पहाड़ अक्सर हर फ्रिज में जम जाते हैं। हमारे दो फ्रिज है तो एक तो सही रहता है, लेकिन एक इसमें हमेशा यही प्रॉब्लम रहती है, इसमें ऐसे पहाड़ से जम जाते हैं बर्फ़ के। इसमें हम कोई बर्फ़ जमाएँ ट्रे वगैरह में किसी बर्तन में तो इतनी ज़ोर से वो चिपक जाता है ना, कि बिल्कुल उसे छुड़ाने में बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है और उसका भी डर लगता है ट्रे वगैरह का टूटने का। तो आगे से छोटा सा काम करना, ये परेशानी आपको बिल्कुल नहीं होगी। तो आपको लेनी है एक पॉलीथिन, आगे ऊपर बॉटम में उसका टॉप पार्ट है वो कट कर लेना, जैसे मैं दिखा रही हूँ इस तरीके से, ठीक है। आपको ये परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी अगर आप ये ट्रिक लगाओगे तो। आपको पॉलीथिन में से ऊपर नीचे से कट कर लिया, बीच में से कट लगाना है, ये पूरी ये थोड़ी बड़ी हो गई ज़्यादा। इस पर लेना है आपको सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल ही लेना है, थोड़ा सा दो चार बूंद डालना है, ज़्यादा नहीं, दो चार बूंद सरसों का तेल डाल करके अब इसको अच्छे से हाथ से ना स्प्रेड कर देना है, फैला देना है पूरी पॉलीथिन पर। और आपको ये तेल है ना दोनों साइड लगाना है, ऊपर भी और नीचे भी पॉलीथिन के। जैसे मैं एक एक साइड लगाया, अभी दूसरी साइड पलट के और लगा दूंगी, तो दोनों साइड है, ज़्यादा नहीं ज़रूरत इसमें, जस्ट तीन चार बूंद ही बहुत रहेंगी, तीन चार ड्रॉप्स लगानी है और पूरी अच्छे से फैला देनी है। अब चलना है मैं फ्रिज में। अब इस पॉलीथिन को आपको फ्रिज में, थोड़ी बड़ी थी पॉलीथिन तो पूरा तो एक साथ आएगी नहीं, तो मैंने इसे डबल कर लिया, डबल लेयर में। अब इसको आपको रख देना फ्रीज़र में, इस तरह लगा देंगे। अब इसके ऊपर आप चाहे आइस किसी बर्तन में रखें, चाहे आप आइस ट्रे में जमाएं या कोई और भी सामान रखेंगे ना, तो वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, क्योंकि नीचे पॉलीथिन लगी हुई लगी हुई है ना ऑयल लगा के, तो बहुत ही अच्छे से काम करेगा। और आपके बर्तन वगैरह जो परेशानी है ना चिपकने की, फ्रीज़र में जब हम कोई बर्तन रखते हैं बर्फ़ जमाते हैं, तो वो परेशानी भी नहीं होगी। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अगर अच्छी लगी हो तो। नेक्स्ट आइडिया है मेरा, चाकू पिलर हमारे किचन में हम इस्तेमाल करते हैं, दिन में कई कई बार इस्तेमाल होते हैं, इनकी धार है ना और शाइनिंग तो बिल्कुल गायब ही हो जाती है। नींबू के छिलके हम इस्तेमाल करते हैं अक्सर खाने में, तो फेंकते ही हैं वेस्ट समझ के। तो इनका जब भी आपको नींबू बचे ना छिलका, तो इस तरीके से कुछ सेकंड लगते हैं, रब कर देना आपके चाकू पिलर जितने भी ना, तो इतने जब ज़बरदस्त चमक जाएंगे वो, जैसे अभी मार्केट से हम नए लेके आए और धार भी अच्छे से काम करने लगी। तो हैंडल वगैरह मैंने सारा ऊपर नीचे से कर दिया है, तो बिल्कुल तो आप करके देखना, ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है। तो जब भी ऐसे नींबू वगैरह का छिलका बचता है तो मैं उसे फेंकती नहीं, इस तरीके से यूज करती हूँ, उसके बाद फेंकती हूँ, जिससे हमारे दोनों काम हो जाते हैं। छिलके का भी अच्छा यूज होता है और हमारी चीज़ें भी क्लीन रहती हैं, है ना। कितने जब एकदम से चमक गए हैं हमारे चाकू प्लेट जितने भी हैं। तो आप भी इसे हो सके तो इस्तेमाल करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये ट्रिक ने काम किया या नहीं किया। देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। प्याज हम लेके आते हैं, बहुत ही ज़्यादा चरम पर है सब्जियों के भाव, तो तो प्याज हो टमाटर कोई भी सब्जी है तो इसको कह, क्योंकि कई बार हम प्याज लाते हैं जो ऊपर से दिखने में बिल्कुल अच्छी है, लेकिन जैसे ही हम घर ला के काटते हैं ना, कट करते हैं, तो बीच बिल्कुल अंदर से सड़ी हुई निकलती है, गली हुई निकलती है, या आधी प्याज ख़राब है, एक दो लेयर ख़राब है, ये परेशानी सबके साथ होती है। तो जब भी आगे से सब्जी खरीदें ना मार्केट में प्याज वगैरह, तो इस तरीके से जैसे मैंने हाथ लगाया है ना, ऊपर और नीचे दोनों साइड फिंगर लगा के दबा के देखना। अगर प्याज बिल्कुल टाइट है, दब नहीं रही है, तो आपकी प्याज बिल्कुल ठीक है। अगर दब रही है तो मतलब प्याज अंदर से ख़राब है, उसे बिल्कुल भी नहीं लेना। दोनों साइड लगाना है, दबाना है और आपकी प्याज बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आइडिया है मेरा, इस तरीके की साबूदाने खिचड़ी हम लोग व्रत में खाते हैं, हमारे यहाँ खाते हैं अष्टमी को, एकादशी को, अक्सर बची जाती है ना चाहते तो पहले ये बची हुई है ना, हम गाय वगैरह को डालते थे, लेकिन जब से मुझे ये ट्रिक पता चला है ना, तो मैं बहुत ही अच्छे से अब सब लोग खाने लगे। तो मैं इसने एक दिन पहले अष्टमी थी बनाई थी, बच गई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैंने माइक्रोवेव में इसको एक मिनट के लिए गर्म कर लिया है, गुनगुना हो जाए फिर गैस पे चढ़ा दिया है मैंने कढ़ाई। अब उसको मेरी हो गई है खिचड़ी है जो गर्म, गैस पर कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें मैंने बारीक बारीक कट करके प्याज डाल देनी है, हरी मिर्च डाल देनी है और आपको फिर हल्दी नमक में जो हमारी नॉर्मल सब्जी में डालते हैं सारे मसाले, नमक, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला, सारी चीज़ें डाल दी हैं। उसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें लास्ट में सबसे डाल देंगे खिचड़ी। ये दिखने में भी इतनी प्यारी लगेगी और खाने में मतलब चाय के साथ देना बहुत ही गजब की टेस्ट आ जाता है। प्याज, हरी मिर्च वगैरह तड़का लगा के देखो कितनी सुंदर दिखने में लग रही है। और जो थोड़ी सी मूंगफली होती है ना वो भी डाल दें, गजब की आपकी रेसिपी तैयार होगी। इसे खाना चाय के साथ बहुत ही मज़े आएंगे। तो पहले हमेशा मैं इसी तरह करती हूँ खिचड़ी के साथ और ये सबको पसंद भी आई है। नेक्स्ट आइडिया इस तरीके की हैवी साड़ियों को लेके, यानी कि साड़ियाँ होती हैं ना हैवी, इनको अगर घर में हम वॉश करते हैं तो वॉश करने में इन साड़ियों के धागे लजने के या इनके कटने फटने का या इनके धागों का खींचने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। इतनी महंगी साड़ियाँ हैं तो इनको धोएंगे क्योंकि दाग धब्बे कई बार हम पार्टी वगैरह में पहन के जाते हैं, खाने का सब्जी का दाग लग जाता है, तो उसे कैसे छुड़ाएँ ईजीली घर में ही। तो इसके तरीके की आपको क्या करना है, लेनी है ब्रश, जो हमारी कपड़े धोने वाली ब्रश होती है, इसको सीधा नहीं चलाना है, आपको लेना है कोई भी सॉक्स, उसके अंदर ब्रश डाल देनी है, बहुत अच्छे से वर्क करेगी जो ये ट्रिक है। अब हमारा हो गया तैयार टूल। तो जो सॉक्स में हमने ब्रश डाली है और अब जब जो भी दाग वगैरह जो छुड़ाना हो आराम से, तो ईजीली इस तरीके से सॉक्स को ज़्यादा बड़ा हो रहा था तो मैंने इसे फोल्ड करके एक बल लगा के दोबारा से चढ़ा दिया। एक छोटू मोटू सा हमारा टूल तैयार हो गया। अब इस तरीके से आप है ना जहाँ भी दाग वगैरह हो तो हल्के हल्के आपको चलाना, तो इससे धागे वगैरह भी नहीं खींचेंगे, आपकी साड़ी है वो भी ख़राब नहीं होगी, आपका दाग धब्बा है वो भी आराम से छूट जाएगा। नेक्स्ट आइडिया है मेरा हरा धनिया को लेकर। हरा धनिया के बिना किसी भी सब्जी में ना मज़े आते हैं और ना ही कलर आता है, दिखने में बहुत अच्छा लगता है। हरे धनिया के बिना सारी सब्जियां अधूरी हैं मेरे हिसाब से, तो मैं हमेशा हरा धनिया ज़रूर से डालती हूँ। लेकिन इसको स्टोर कैसे करें, बहुत ही जल्दी लिजबिजा सा बासी सा हो जाता है। अगर आपके साथ ये परेशानी नहीं होगी, अगर हो गई है तो बिल्कुल बासी धनिया है ना वो भी फ्रेश हो जाएगा। इसके लिए आपको पानी लेना है, उसमें थोड़ा सा आइस क्यूब डाल देना है, बर्फ़ डालनी है और थोड़े पाँच मिनट के लिए हरा धनिया इस तरह छोड़ दें तो जितना भी बासी सा मुरझाया हुआ सा हरा धनिया है ना एकदम से फ्रेश ताज़ी हो जाएगा। इस ट्रिक से करके देखना और फिर थोड़ा पानी सुखा के आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं न्यूज़पेपर में। अब नेक्स्ट आइडिया है मेरा, आपको किसी चौड़े बर्तन में लेना है गर्म पानी, ये थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया है पर थोड़ा गुनगुना लेना है, ठीक है, गुनगुना पानी लेना, उसमें मैंने डाला एक चम्मच नमक और आधा चम्मच मैंने खाने वाला सोडा, दोनों को अच्छे से मिक्स करना। इसे हम कहाँ इस्तेमाल करने वाले हैं, आपने देखा होगा लकड़ी के हमारे चकला और बेलन होते हैं, ये बर्तन में आया नहीं तो मैं इसे दूसरे बर्तन में पलट लेती हूँ, चौड़ी वाली परात में पलट लिया है। इसमें चक लकड़ी के हमारे चकला और बेलन होते हैं, ज़्यादातर चकला नहीं कुछ पत्थर के होते हैं, तो नहीं तो बेलन तो लकड़ी का होता ही होता है। तो इसे हमें पानी से ही वॉश करते हैं ज़्यादातर दोनों टाइम, लेकिन इसमें इन्फेक्शन का और बैक्टीरिया वगैरह का बहुत ज़्यादा रहता है लकड़ी के जो बर्तन होते हैं लकड़ी की चीज़ों में, और ख़ासकर बारिश के मानसून में तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत रहती है। तो इस तरीके से ना महीने दो महीने में ऐसे आप क्लीनिंग कर दो नमक और सोडा डाल के गर्म पानी में, तो आपके लकड़ी वाली चीज़ें सेफ रहेंगी। नेक्स्ट आइडिया है मेरे धूप बत्ती को लेके।
हमेशा जलती है हर घर में। मैं हमेशा यही वाली धूप बत्ती जलाती हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा सुविधा होती है इसे ज़रा सी स्टिक तैयार करो और कहीं भी किसी भी चीज़ में लगा दो, स्टैंड वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है और बड़ी ही प्यारी खुशबू देती है। और मुझे धूप बत्ती अगरबत्ती के बिना ना पूजा में मन नहीं लगता, तो हमेशा लेके आते हैं इस तरह की पैकेट। तो आपको है ना ऐसी छोटी मोटी सी हमें ये पत्ती की तरह तैयार करते हैं इसे और नीचे से आराम से जम जाती है। लेकिन कैसे, क्योंकि कई बार ऐसा होता, अक्सर होता है आधी पत्ती जलती है और फिर ये रह ही जाती है, नीचे वाला मोटा पार्ट है जो। ताकि हमें आगे से ये वाला ट्रिक करना आप तो आपकी पूरी धूप बत्ती जलेगी बिल्कुल नीचे तक। तो इस तरीके से देसी घी होता है ना, जलाने से पहले ऐसे जैसे मैं दिखा रही हूँ इस तरीके से आपको लगा लेना है देसी घी। हाँ जानती हूँ ज़्यादातर लोग जानते होंगे, लेकिन जो नहीं जानते ये उनके लिए अच्छे से काम करेगी। आपकी धूप बत्ती अब जलाएंगे ना घी लगा के तो पूरी धूप बत्ती जलेगी, बिल्कुल भी नहीं बचेगी नीचे तक। तो इस तरीके से आप जब भी जलाएँ घी लगाना और आराम से आपकी धूप बत्ती पूरी जलेगी। देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया है मेरा। नेल पॉलिश लगे हुए हाथ कितने प्यारे लगते हैं, लेकिन कई बार हमें ना दूसरी ये कलर पसंद नहीं है, दूसरी कलर की लगानी है, या आज हमारे पास है ना वो नहीं होता है नेल पेंट हटाने वाला, nail remover, nail paint remover. तो कई बार है ना इस तरीके से ये ट्रिक भी काम कर जाती है। जैसे आपके नेल पर दोबारा से नेल पॉलिश लगाना और फिर कॉटन लेना, ताज़ी की ताज़ी लगा के तुरंत आप कॉटन की हेल्प से है ना उसे छुड़ाना। जो जितनी भी नेल पेंट है ना वो जो नीचे पुरानी लगी हुई है, ताज़ी नेल पेंट लग के उसके ऊपर वो उसको भी छुड़ा देगी। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, आप करके देखना इस तरीके से। तो जो भी पुरानी नेल पेंट होगी उसको भी छुड़ा देगी। मैं तो खुद दिखा रही हूँ छुड़ा के, पहले लगी हुई थी दोबारा ताज़ी लगाई और देखो बिल्कुल भी इसे क्लीन हो जाएगा। अगर थोड़ा सा रह गया तो दोबारा से लगा के फिर से रगड़ दें हल्के हल्के हाथों से कॉटन की हेल्प से। तो जा सारी नेल पेंट है ना, कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास नेल पेंट रिमूवर नहीं है और हमें दूसरी लगानी है या पार्टी वगैरह में जाना है, तो देखो सारी नेल पेंट आप इस तरीके से लगा लगा के फ्रेश छुड़ा सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया है मेरा, प्याज और लहसुन छीलते हैं ना, सबसे बड़ी परेशानी होती है इसके छिलकों को स्टोर करना। जैसे हम छीलते हैं, गर्मी है, पंखे में बैठे हैं, कहीं बैठे हैं, तो इसके उड़ उड़ के ना पूरे घर में बिखरते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है और कम हमारे घर को, किचन को मैसी कर देते हैं। तो इस तरीके से आपको छोटा सा काम करना है, आपको लेना किसी भी बर्तन में पानी, ठीक है। तो चाहे आप टीवी देखते हुए प्याज लहसुन कट करें, चाहे आप किचन में, चाहे कमरे में या किसी के साथ बात करते हो, तो इस तरीके से पानी रख लें थोड़ा सा बर्तन में और फिर उसमें प्याज छील छील के लहसुन और प्याज के छिलके डालते जाएँ, तो आपको ना घर गए मैसी होकर आपके जो छिलके हैं वो भी आसानी से स्टोर हो जाए। तो ये थी आज की टिप्स एंड ट्रिक्स। सबसे ज़्यादा कौन सी पसंद आई कमेंट में बताना। पहले से कुछ को जानते थे ये भी मेरे साथ शेयर करना। मिलती हूँ कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, thanks for watching.